Political theory के बारे में तो हम सब थोड़ा बहुत जानते हैं और हम में से बहुत लोगों को Political Theory टफ भी लगती है, लेकिन आज जानने की कोशिश करते हैं कि Political Theory होती क्या है। दोस्तों, मेरा नाम है संदीप सिंह और आज हम बात करने वाले हैं what is Political Theory या Political Theory क्या है उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि वो कैसे अलग है आइडियोलॉजी से, वो कैसे अलग है कॉस्मोलॉजी से और कॉमन सेंस से। जब भी हम Political Theory की बातें करते हैं, दो टर्म्स मिलके वो बनते हैं, पहला है पॉलिटिकल, दूसरा है थ्योरी। थ्योरी के बारे में अगर आप जानेंगे तो थ्योरी एक सिस्टमिक अंडरस्टैंडिंग होती है जो कोशिश करती है किसी चीज़ को एक्सप्लेन करने का, डिस्क्राइब करने का, कॉन्टेम्पलेट करने का, उसके अलग-अलग फंक्शंस होते हैं। और Political Theory क्या है, जो पॉलिटिकल डोमेन में यही काम करें। फिर आपको पॉलिटिकल की डेफिनेशन पता होना चाहिए। पॉलिटिकल की डेफिनेशन अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग तरीके से दी है। गार्नर जैसे लोग उसे स्टेट पे रिड्यूस कर देते हैं, लिबरल लोग उसे न्यूट्रल जोन में रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन अलग-अलग लोग अलग-अलग तरह से डिफाइन करते हैं। तो ये हो गया पॉलिटिकल और थ्योरी को मिला के Political Theory. Political theory study करती है कॉन्सेप्ट्स, आइडियाज, इंस्टीट्यूशन और बिहेवियर। अब आइडियाज किस तरह के पढ़ेगी, किस तरह के कॉन्सेप्ट पढ़ेगी, किस तरह के इंस्टीट्यूशन पढ़ेंगी और बिहेवियर पढ़ेंगे, वो भी अलग-अलग है, उस पर भी डिबेट्स हैं। Political Theory कहीं ना कहीं एक्सप्लेन करने की कोशिश करती है कि पॉलिटिक्स है क्या, वास्तव में क्या पॉलिटिक्स के आना चाहिए अंदर, क्या नहीं आना चाहिए, किस पे पॉलिटिक्स होनी चाहिए, किस पे नहीं होनी चाहिए, ये सारी बातें Political Theory के तहत आती हैं। कैसे गवर्नमेंट ऑपरेट होगी, nature ऑफ पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन क्या होंगे और कौन से आइडियल्स के लिए सोसाइटी एस्पायर करेगी। जैसे इंडियन प्रिएम्बल कुछ बातें करती है कि justice, इक्वलिटी, लिबर्टी, इन सब चीज़ों की, तो वो आइडियाज कैसे होंगी, ये सारी बातें कहीं ना कहीं Political Theory आपको बताती है। फिर Political Theory का जो की वर्क है या की फंक्शन है, उसमें अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से बताते हैं, लेकिन राजीव भार्गवा की किताब के हिसाब से डिस्क्राइब करना किसी भी इवेंट को, किसी भी पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करना, फिर नॉर्मेटिव तरीके से बताना किसी चीज़ को, और चौथा कॉन्टेम्पलेट करना। ये तो उसके बहुत ही स्पेसिफिक फंक्शन के तौर पे अगर देखे जा सकते हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट उसका काम है एक्सप्लेन करना और लोगों को बताना कि कैसे गवर्नमेंट ऑपरेट करती है, जो nature of पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन है कि किसी स्टेट में आप क्या करने वाले हैं, कैसे कानून पालन करने वाले हैं, ये सारी बातें Political Theory आपको बताती है। और फिर आइडियल्स बताती है जिसके लिए सोसाइटी को और बाकी लोगों को आगे जाना चाहिए, उसको एस्पायर करना चाहिए। अब Political Theory कैसे अलग है कॉमन सेंस से, आइडियोलॉजी से। आइडियोलॉजी जब भी हम बात करते हैं तो वो शॉर्ट सर्किटेड होती है, मतलब जब भी लोग उसको यूज करना चाहते हैं सत्ता में आने के लिए तो कोई बहुत ही रिजिड सा एक सिस्टमिक तरीका नहीं होता, लोग उसे मैनिपुलेट करते हैं, उसे अपने तरीके से एक्सप्लेन करते हैं, इसलिए वो बहुत डाइवर्स भी होती है और बहुत पैशनेट होती है। कॉमन सेंस क्या होता है कि Political Theory एक एक्सपर्ट का काम है। एक्सपर्ट मतलब कुछ लोग उसको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे उसको, जैसे क्रिकेट एक एक्सपर्ट गेम है अगर इंटरनेशनल लेवल पे देखा जाए, लेकिन उसे एंजॉय सब करते हैं। तो Political Theory करना भी, बनाना भी एक एक्सपर्ट का काम है जिसे आम लोग भी समझ सकते हैं, उसमें दिक्कत नहीं है।
और कॉमन सेंस क्या होती है कि किसी भी चीज़ को समझने के लिए, सपोज करें कि किसी भी जगह पे कोई चीज़ हो रही है तो उसको हम कॉमन सेंस से कैसे समझते हैं, फिर Political Theory से कैसे समझते हैं, उसमें डिफरेंस आ सकता है। फिर एक वर्ड होता है कॉस्मोलॉजी। कॉस्मोलॉजी का मतलब है कि जैसे हर सोसाइटी के पास अपनी चीज़ें एक्सप्लेन करने के लिए एक पूरा का पूरा वर्ड्स होता है, पूरी दुनिया होती है जिसमें मिथ्स भी होते हैं, बहुत चीज़ें होती हैं, उसके सारे वो एक्सप्लेन करता है। तो उससे भी Political Theory अलग है क्योंकि ये सिस्टमेटिक है, ये नॉन स्पेकुलेटिव है, ये ऑब्जेक्टिव ट्रुथ की तरफ लीड करती है। तो इसकी जो बेसिक फीचर्स हैं थ्योरी के, उसके साथ कनेक्ट करेंगे तो आप जान जाएंगे। फिर एक बड़ा डिबेट होता है nature of political science या nature of political theory. इसमें दो तीन तरह के डिबेट्स हैं। पहला है कि क्या ये हिस्ट्री की तरह है, क्या यह फिलॉसफी की तरह है या साइंस की तरह है। सबाइन करके एक थिंकर है जो मानते हैं कि Political Theory और पॉलिटिकल फिलॉसफी या जो भी है वो हिस्ट्री से बहुत कनेक्टेड है। और एक स्टेटमेंट है कि हिस्ट्री जो होती है वो पास्ट की पॉलिटिक्स होती है और जो पॉलिटिक्स है वो प्रेजेंट की हिस्ट्री है। ऐसी बातें भी होती हैं। तो ये कहीं ना कहीं हिस्टोरिकल जो nature है वो सिचुएट करेगा किसी भी आइडिया को हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में और उस एक्सपीरियंस से सीखने की कोशिश करेगा। जैसे मैकियावेली को बोला जाता है कि वो अपने वक्त का थिंकर था, उस वक्त में अगर पैदा नहीं होता तो वैसा नहीं सोचता। फिर फिलॉसफी की बातें करते हैं। कुछ लोग को लगता है कि पॉलिटिकल जो थ्योरी होती है वो फिलॉसफी से होती है, वो क्रिटिकली एनालाइज करती है कॉन्सेप्ट को और नॉर्मेटिव या फिलोसफिकल क्लेम बनाने की कोशिश करती है। तो दूसरा ये nature हो गया। तीसरा साइंस के तौर पे nature है कि इसको यूजन, यूज करना चाहिए, रीजन, एविडेंसेस, ऑब्जेक्टिव मेथड। अब इसमें कुछ बातें जाननी है। जब भी आप डिक्लाइन ऑफ Political Theory पढ़ेंगे तो ये डिबेट बहुत इंपॉर्टेंट है कि whether political theory should be value free और वैल्यू न्यूट्रल। और इसमें डिबेट आती है डिक्लाइन ऑफ Political Theory में, जहाँ पे अलग अलग थिंकर्स शामिल हैं, डेविड ईस्टन शामिल हैं, लियो स्ट्रॉस शामिल हैं, वो लोग बातें करते हैं। तो वहाँ पे फिलॉसफी और साइंस को लेकर डिबेट हो रहा होता है। फिर साइंटिफिक जो थिंकर्स हैं जैसे कैटलिन हो गए, ये लोग हो गए, ये लोग प्रमोट कर रहे थे लॉजिकल पॉजिटिविज्म के माध्यम से या बिहेवियरलिज्म के माध्यम से साइंटिफिक nature प्रमोट कर रहे थे। तो ये पूरा का पूरा डिबेट भी आपको सिचुएट करना है। अलग से वीडियोज मिल जाएंगे जो उस डिबेट के बारे में बातें करेंगे, लेकिन आपको पूरा का पूरा जो Political Theory की अंडरस्टैंडिंग है ये भी रखना है। फिर जब हम ग्रोथ और evolution of Political Theory के बारे में बातें करते हैं तो इसको आपको क्लासिकल पीरियड से देखना है। जब भी आप क्लासिकल पीरियड में जाएंगे तो आप सोक्रेटिस के बारे में बात कर सकते हैं, प्री सोक्रेटिस ग्रीक फिलोसफी के बारे में बातें कर सकते हैं, लेकिन मेजर जो पॉलिटिकल फिलोसफी है वो शुरू होती है Plato के बाद। Plato को पॉलिटिकल फिलोसफी का फादर कहा जाता है, Aristotle को political science का फादर कहा जाता है। और उनके जो आइडियाज़ थे, चाहे वो justice के बारे में हो, गुड governance के बारे में हो और चाहे आइडियल स्टेट के बारे में हो, ये सब आइडियाज़ बहुत इंपॉर्टेंट थे। और वो लोग कंसर्न थे नॉर्मेटिव वैल्यू से कि वर्च्यू क्या होता है, एक गुड सिटीजन क्या होता है, एक गुड स्टेट क्या होता है, क्या हो सकता है, थ्योरी ऑफ फॉर्म क्या है, इन सब चीज़ों से वो लोग कंसर्न थे और इसके आसपास थ्योरेटिकल फाउंडेशन उन्होंने रखा। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जो इंटायर western पॉलिटिकल फिलोसफी है वो Plato और Aristotle के फुटनोट हैं, मतलब उन्हीं पे बेस है पूरा का पूरा, ये कहने का है। फिर उसके बाद हम जो मॉडर्न फिलोसफी में आते हैं, फिर हम थिंकर्स पढ़ते हैं, मैकियावेली से शुरू करते हैं, Hobbes हैं, लॉक हैं, Rousseau हैं, जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बातें करेंगे, राइट्स के बारे में बातें करेंगे, origin and purpose of state के बारे में बातें करेंगे। तो ये मॉडर्न फिलोसफी में हमें देखने को मिलता है। वो आगे चल के फिर जे एस मिल, जेरेमी बेंथम, ऐसे बहुत सारे नाम आते रहेंगे।
फिर जब हम कॉन्टेम्प्रेरी फिलोसफी में आते हैं, जो Political Theory है उसमें एम्पिरिकल और कॉन्सेप्चुअल एनालिसिस को मिक्स करता है। अब जब मॉडर्न Political Theory के बारे में बातें करेंगे तो ट्रेडिशनल जो अप्रोचेस थे उसमें चाहे फिलोसफिकल अप्रोच हो गया, हिस्टोरिकल अप्रोच हो गया, इंस्टीट्यूशनल अप्रोच हो गया, धीरे धीरे करके इन अप्रोचेस की वैल्यू थोड़ी कम हुई वर्ल्ड वार टू के बाद। वहाँ पे एक डिबेट होता है डिक्लाइन ऑफ Political Theory, जहाँ पे माना जाता है कि Political Theory ने जो रोल प्ले करना था उतना नहीं कर पाया क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वैल्यू बेस्ड है। फिर एक डिबेट आता है इसके बाद भी कि क्या वैल्यूज़ की फिर से ज़रूरत है, फिर उसमें लियो स्ट्रॉस और नए लोग आएंगे, जॉन रॉल्स की किताब आएगी, और उसके बाद जो एक फिलॉसफी निकल के आती है वो कहीं ना कहीं इंपेरिकल और कॉन्सेप्चुअल को मिला के बनती है। उसमें अलग अलग तरीके के थिंकर्स ने लिखा, चाहे रॉबर्ट नॉजिक की बात करें, चार्ल्स टेलर की बात करें, मार्था नुसबम की बात करें, सब लोगों ने अलग अलग तरीके से लिखने की कोशिश करी, समझाने की कोशिश करी, और उसको हम लोग कॉन्टेम्प्रेरी फिलॉसफी के तौर पर रखते हैं, जो एम्पिरिकल भी है, कॉन्सेप्चुअल एनालिसिस भी है उसमें, और जो इमीडिएट पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं उनसे वो इंगेज करने की कोशिश कर रही है। तो ये तो बातें हुई हमारी Political Theory के बारे में, उनके नेचर के बारे में, क्या होता है, कैसे आइडियोलॉजी से अलग है, कैसे कॉमन सेंस से अलग है। अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि सिग्निफिकेंस क्या है Political Theory का। तो अगर हम साइंटिफिक मेथड की तरफ जाएंगे तो बोलेंगे कि साइंस को प्रमोट करना या नेचुरल साइंस की तरफ करना, वो सारी बातें होती हैं, लेकिन इन जनरल क्या क्या सिग्निफिकेंस है। पहला, ये हमें अंडरस्टैंड करने में हेल्प करता है ideas like freedom, equality, justice. एक आम इंसान से आप बात करेंगे इस टॉपिक पे और एक political science पढ़ने वाले बच्चे से बात करेंगे, दोनों के ओपिनियन में फ़र्क होगा, और वही फ़र्क है Political Theory का इंपॉर्टेंस। जब भी आप Political Theory पढ़ लेते हैं आप डिबेट करने के ज़्यादा काबिल हो जाते हैं। फिर एक फ्रेमवर्क ये प्रोवाइड करता है जो ये दिखाता है कि कैसे कोई पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन या स्टेट ऑपरेट करता है। जैसे आप सेपरेशन ऑफ power पढ़ेंगे, चेक एंड बैलेंस पढ़ेंगे, फेडरलिज्म पढ़ेंगे, ये सब बातें जानेंगे तो आप इंडिया को बेहतर तरीके से जान पाएंगे अगर आपकी थियोरेटिकल अंडरस्टैंडिंग है। फिर ये आपको एक इक्विपमेंट देता है जिससे आप डायग्नोसिस कर पाएँ प्रॉब्लम्स का रियल वर्ल्ड में। जैसे भारत में भी क्या दिक्कतें चल रही हैं, वर्ल्ड में क्या दिक्कतें चल रही हैं, अगर आप political science के स्टूडेंट हैं तो आप उन चीज़ों को बेहतर तरीके से जान सकते हैं। फिर एक और बात है कि ये ब्रिज करता है फैक्ट्स को और नॉर्मेटिव या एथिकल वैल्यूज़ को। ये भी बड़ा डिबेटेबल भी है और बहुत अलग-अलग तरीके से लोग इसको देखते हैं, समझते हैं। तो इस इन चीज़ों को जब भी आप कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, तब आपको लगेगा कि कैसे आप बेहतर तरीके से आप बेहतर तरीके से इन चीज़ों को समझ सकते हैं, जान सकते हैं, और ये ब्रिज करता है फैक्ट्स और वैल्यूज़ के बीच में। तो ये है Political Theory के बारे में बातें, उसके सिग्निफिकेंस के बारे में बातें, या जो भी बातें आपको जाननी है। अभी इसी तरह की एक पूरी की पूरी सीरीज आएगी जहां पे हम बात करेंगे नेचर के बारे में, स्कोप के बारे में, Political Theory के फंक्शंस के बारे में, political science के फंक्शंस के बारे में। तो लगातार ऐसे वीडियोस देखते रहिए, बने रहिए। मेरा नाम है संदीप सिंह और बस इसी तरह के सपोर्ट करते रहिए, आपको नए नए वीडियोस मिलते रहेंगे। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।